नमस्कार, Absolute Spoken English Wardha में मैं प्रवीण सर आपका स्वागत करता हूं। और आज हम सीखने वाले हैं इंग्लिश में होने वाली कॉमन मिस्टेक्स, ऐसी गलतियां जो अक्सर लोग कर जाते हैं, लेकिन आज के बाद ऐसी गलतियां आप नहीं करोगे क्योंकि ये गलतियां आपको महंगी पड़ सकती है। देखते हैं क्या होता है। अगर आप कहते हैं this is a pen, simple बात है, ये पेन है। अगर आप कहते हैं it is a pen, ये पेन है। दोनों सेंटेंस का मतलब एक जैसा है, आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन this is my mom, ये मेरी माँ है, और अगर आप कहे it is my mom, ये मेरी माँ है, तो ये सेंटेंस आपका गलत है। ध्यान दो, क्योंकि दिस का इस्तेमाल आप सजीव और निर्जीव, लिविंग एंड नॉन लिविंग दोनों के लिए कर सकते हैं, लेकिन इट का इस्तेमाल आप सिर्फ और सिर्फ नॉन लिविंग थिंग्स मतलब निर्जीव चीज़ों के लिए ही कर सकते हो। तो कभी भी ये मेरे पिताजी है, it is my father, ये रॉन्ग है। आपको कहना पड़ेगा this is my father. अगर आप कहते हैं it is my wife, ये मेरी बीवी है, ये रॉन्ग, आपको कहना पड़ेगा this is my wife. तो दिस आप निर्जीव और सजीव दोनों के लिए कह सकते हैं। इट आपका सिर्फ नॉन लिविंग थिंग्स मतलब निर्जीव चीज़ों के लिए ही आएगा, लेकिन इट का इस्तेमाल आप एनिमल्स के लिए कर सकते हैं, लेकिन इंसानों के लिए इट का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। ठीक है, आगे अक्सर हम कहते हैं कि भाई आज सोमवार है, आज छुट्टी है, कल छुट्टी थी, आज शुक्रवार है, तो हम कहते हैं today is Friday, today is Tuesday, today is holiday. ये रॉन्ग है। आप अगर कहते हैं टुडे is Monday, ये सेंटेंस गलत है। आपके सेंटेंस की शुरुआत टुडे या यस्टरडे से नहीं होती है। आज सोमवार है, उसके लिए आपको कहना पड़ेगा it is Monday today, आज सोमवार है। अगर आप कहते हैं यस्टरडे वॉज हॉलीडे, कल छुट्टी थी, ये सेंटेंस आपका गलत है। आप कहेंगे it was holiday yesterday, कल छुट्टी थी। आज बुधवार है, टुडे is Wednesday, wrong, आपको कहना पड़ेगा it is Wednesday today. कल छुट्टी थी तो क्या होगा, it was holiday yesterday. आज छुट्टी है, टुडे is holiday, wrong, आप कहेंगे it is holiday today. छोटी सी बात थी लेकिन आवश्यक बात थी। ये गलतियां आपसे नहीं होनी चाहिए और इस तरह से अपने इंग्लिश को परफेक्ट करने के लिए आप इंग्लिश को सीखते रहिए और सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, औरों का भला करिए, वीडियो को शेयर करें। Thank you so much.